साथियों नमस्कार मैं मूर्ती कुबर विजन साभ का साथी साथियों अभी-अभी M.D. साभ ने समाचार दिया है कि सेलिबूल कॉइन्स का जो फार्मला है 0.25 या फिर जो सेलिबूल कॉइन्स अवेलिबल हैं के अकॉण में उनका बारा भाग करने का जो पार्मिला है वो सुधार किया गया उसमे और उन्होंने कहा है कि जिसकिसी सद्शके पास उनके अकॉण में पचास या पचास से कम कॉइन हैं सेलिबूल कॉइन्स वो उन कॉइनों को जो है एक साथ बेच सकता है तो साथियों ध्यान दीजिएगा कि यमडी साब ने कहा है कि 50 या 50 कोईन से कम जिनके पास Sellable कोईन से वो जो है अपने कोईन को जो है एक साथ जो है BCTT में बेच सकते हैं ऐसा नोंने प्रावधान किया है तो हमारे लिए खुशी कि ये बात है कि अब जो है जिनके पास बहुत कम कोईन है और जिनको पैसे जो हैं बहुत ही जरुरत है वो अपने कोईन को बेच कर जो है अपने पैसे यहां पे ट्राप्ट कर सकते हैं और आने वाले समय में उनने कहा है कि जैसे उनने पिछले देड़ साल से या कोईन का लांच करने के बाद से जो भी प्रामिस किया है जो वाइदे किया है उनको पुरा पुरा करने का जो है उनने कदम आगे बढ़ाया है करिक्रम त्यार कर लिया है और जो भी प्रामिस किया है जो भी वाइदा किया उन्होंने सद्धिसों से वो पूरे करने को जा रहा है ऐसा उन्होंने कहा है पले कंपणी ने बोला था कि जो भी आपके पास इस टेकेबल कोई होगी उसका 1.66% आपको सेलेबल कोई के रूप में मिलेगी और उसे आप बेज सकते हैं उस समय के करेंट और फिर बाद में सेमडी सर ने कि वो कोईन की ग्रोथ रेट को बढ़ाने के लिए इसका रेट को बढ़ाने के लिए का कि आपके पास जो भी इस टेकेबल कोई होगी उसका आप 0.25% है आपके कोईन से लेवल में कनवर्ट होगी और उसे आप बेज सकते हैं वो भी जितनी से लेवल कोईन 0.25% से कनवर्ट होगी उसका बार से डिवाइट करने के बाद जितनी कोईन आएगी उतनी आप हर महीने बेच पाएंगे जैसे अगर आपके पास 120 से लेवल कोईन होती है तो उसे आपको बार से भाग देना पड़ेगा तो आपकी 10 कोईन पर मन्त आपको ब रेट बढ़ेगा क्योंकि किसी चीज को लेने वाले कई लोग होते हैं और बेचने वाले कम लोग होते हैं उस समान की मार्केट में उपलबदता कम होती है और खरीदने वाले ज्यादा होते हैं तो उसके रेट बहुत तेजी के साथ बढ़ जाता है जैसे कि आप में मार्के कर दिया जाता है बड़े-बड़े सा उकारों के द्वारा जमा खोरी कर दी जाती है तो मार्केट में उस समान की उपलब्दता कम हो जाती है और उसका रेट बहुत तेजी के साथ आगे बढ़ जाता इसी फार्मूले को सेमडे सर ने अपने किप्टो करंशी में कीवो कम क्रांड बहुत ज्यादा रहे और supply बहुत कम रहे जिसे की कॉईन का रेट बहुत ज्यादा बड़े इससे कुछ लोगों को बहुत टेंशन हो गई थी जिनके पास कम क्वाईन थी ओकी वो मेंबर बहुत ही टेंशन में हो गए थे कि हम इतनी कम कॉईन को जब बेचेंगे त तो हमें क्या मिलेगा इतनी कम क्वाइन से हमें कुछ प्रॉफिट नहीं हो पाएगी और हमारी जो क्वाइन है यह टुकुरों में बठ गर रहा जाएगी यह इसे हमें कोई फायदा ज्यादा नजर नहीं आ रहा था इसे वह लोग बहुत ही टेंसनमें थे तो सेमडी सर कीवो फेमली के सभी के भलाई के लिए काम कर रहा है एक बार वे पूरी तरह से स्वस्थ हो चुके हैं और कीवो मेंबर के कीवो फेमली के पूरी भलाई के लिए उन्होंने काम करना शुरू कर दिया है और जो कीवो मेंबर का उनका लच रता है कि वो मेंबर कोई भी हो वो अमेशा खुसहाल होना चाहिए कभी टेंशन में नहीं होना चाहिए उसे कभी कोई तकलीफ नहीं होना चाहिए उसे कोई नुक्सान नहीं होना चाहिए तो कीपो फेमली मेंबर जो लोग टेंसर में थे जिनके पास कम क्वाइन थे और उन लोगों की समस्याओं को दूर करते हुए सेमडी सर ने एक बहुत ही बढ़ा फैसला किया है कि जिनके पास अगर 50 या 50 से कम से लेबल कोईन है तो वह अपनी कोईन को एक बार में सिल कर सकते हैं उनको टुकडों टुकडों में बाटना नहीं पड़ेगा उन्हें हर मन्त उस कोईन को डिवाइड करके बेचना नहीं पड़ेगा वो अपनी पूरी की पूरी जो से लेबल कौाइन होगी पच्चास या पच्चास से कम तो एक बार में ही बेज सकते हैं स्टेमडी सरकार बहुत बड़ा फैसला लिया गया है कि वो फैमली मेंबर के लिए तो यह एक बहुत ही जबदस्त गुड नियूज है सभी की वो फैमली मेंबर के लिए तो अब सभी की वो फैमली मेंबर अपनी केवाशी करके कंप्लेट कर लिजिए क्योंकि जल्दी आपको कीवो कौाइन को बेचने का मौका मिलेगा और इसे आप BCT एक्चेंज में अपनी कौाइन को टांसफर कर पाएंगे और वहाँ से अपनी कीवो कौाइन को जो सेलेबल कौाइन के रूप में मिलेगी उसे आप बेच सकते हैं तो यह कीवो फैमली मेंबर के लिए बहुत बड़ी गुड नियूज है जय जय कीवो